Hello everyone, आज हम बनाते हैं milk powder gulab jamun. यहाँ पे मैं सबसे पहले पैन ले लिया। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक चम्मच घी लेने वाली हूँ। बस मैं एक चम्मच ही लूँगी, मैं थोड़ा सा कम क्वांटिटी में बनाने वाली हूँ। बस इसको जस्ट क्या करना है कि हमने इसको घी को मेल्ट कर देना है। बस मैं यहाँ पे गैस टर्न ऑन कर दूँगी और घी को मेल्ट होने दूँगी। बस जैसे ही हमारा घी मेल्ट हो जाएगा उसके बाद मैं गैस टर्न ऑफ करने वाली हूँ। इसके बाद क्या करूँगी कि मैं इसमें दूध ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैं अब पैन में हाफ़ कप मिल्क ऐड करने वाली हूँ। दूध मैं थोड़ा सा कम ही यूज़ करूँगी, इससे क्या होगा कि हमारा मिक्सचर एकदम से रेडी हो जाएगा। जो हम मावा बनाने वाले हैं मिल्क पाउडर से, तो वो एकदम से हमारा रेडी होने वाला है। बस मैं दो कप यहाँ पे मिल्क पाउडर लूँगी। हाफ़ कप मैं मिल्क लिया है और दो कप मिल्क पाउडर। मिल्क यहाँ पे ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं है। अल्टीमेटली क्या है कि हमने करना तो इसको डीप फ्राई है, जब हम इसका मावा रेडी हो जाएगा तो हमने इसको डीप फ्राई करेंगे तो कच्चे रहने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता है। बल्कि अगर आप मिल्क ज़्यादा ऐड करते हो तो वो आपका टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। उसमें क्या है कि जैसे आप मिक्सचर बनाओगे तो उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा आपका। यहाँ पर मैं जस्ट आपको बताऊँगी कि दो मिनट में मेरा रेडी हो जाएगा। ये मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर मैदा। मैदा मैं यहाँ पे एक स्पून ही यूज़ कर रही हूँ। ये मैं जस्ट बाइंडिंग के लिए ले रही हूँ। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग सोडा। बस थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा डालने की ज़रूरत ही नहीं है। ये मैं बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, बेकिंग पाउडर नहीं, क्योंकि बेकिंग सोडा का रिज़ल्ट बेकिंग पाउडर से ज़्यादा अच्छा है। एक बार मैं <laughs> बेकिंग पाउडर ट्राई किया था तो उसका रिज़ल्ट मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। बस जस्ट हमने क्या करना है कि इसको मिक्स करना है और लो फ्लेम पे मैं इसको कुक करने वाली हूँ। ये हमारा मैं बताऊँ जस्ट दो मिनट में आराम से हो जाएगा, इसलिए मैं कह रही हूँ कि दूध आप बिल्कुल कम ऐड कीजिए। बस जैसे ही ये हमारा मिक्सचर रेडी होता है तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि इस डो को साइड में रख देंगे और हम इसके लिए चाशनी रेडी कर देंगे। अब देख सकते हो आप, ये हमारा बिल्कुल से रेडी हो गया है, पैन से निकलना स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि बेकिंग सोडा आपको बिल्कुल कम यूज़ करना है, अदरवाइज़ क्या होगा कि आपके जो Gulab jamun चाशनी में डालोगे वो एकदम से आपके घुल जाएंगे, मेल्ट हो जाएंगे उसमें। बस हम इसको साइड में रख देते हैं और यहाँ पे चाशनी रेडी कर देते हैं। चाशनी के लिए मैं यहाँ पे दो गिलास पानी यूज़ कर रही हूँ। ये मैं दो गिलास ऐड कर दूँगी और इसमें मैं क्या करूँगी कि डेढ़ गिलास इसमें मैं चीनी का ऐड करने वाली हूँ। जितना मेरा पानी है उससे मैं कम ही चीनी ऐड करूँगी, क्योंकि मुझे ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है। हमारी चाशनी थोड़ी सी पतली होगी तो हमारा क्या होगा कि एकदम से उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा Gulab jamun में, ज़्यादा डालने की ज़रूरत ही नहीं है। बस ये देख सकते हो आप, मैं डेढ़ गिलास इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ। और इसके बाद जस्ट हमने क्या करना है कि इसको मेल्ट होने देना है। हमें एक तार या दो तार की चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनानी है। बस जस्ट हम दो तीन उबाल आ जाएंगे तो हमारी ये चाशनी रेडी हो जाएगी। इसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें लेमन जूस ऐड करने वाली हूँ। आपको अगर यहाँ पे फ्लेवर के लिए कुछ इलायची डालनी है या फिर आपको केसर वगैरह डालना, आप यूज़ कर सकते हो। बस मैं वो चीज़ यहाँ पे स्किप कर रही हूँ। बस हमारी चाशनी रेडी हो गई है, इसको हम साइड में रख देते हैं ढक के कवर करके। तो बस इसके बाद यहाँ पे मैं ऑयल डाल दिया पैन में। ये बहुत ज़्यादा ऑयल गर्म करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज़ हमारे Gulab jamun बाहर से जल जाएंगे और अंदर से थोड़ा सा कच्चे रहेंगे।
इसको यहाँ पे मैं लो फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख देती हूँ और साइड में हम दूसरी तरफ क्या करते हैं कि बॉल्स बनाना स्टार्ट कर देते हैं। बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा घी लगा दिया था हाथ में। तो बस इस तरह से छोटे छोटे साइज़, जितने साइज़ के आपको बनाने हैं उस तरह से बना लीजिए। इस तरह राउंड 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 घुमाते हुए बनाइए। इस तरह से आप बॉल बना लीजिए। यहाँ पे थोड़ा टाइम कंज्यूम होने वाला है आपका। जितना आप इस तरह से राउंड राउंड बनाएंगे, इसमें क्रैक्स नहीं रहने चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा कि जैसे ही आप ऑयल में डालोगे उसमें क्रैक्स पड़ना स्टार्ट हो जाएंगे, आपके Gulab Jamun फट भी सकते हैं। यहाँ पे ये प्रोसेस थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। बस इस तरह से मैं सारे बॉल्स रेडी कर दिए। अब हम देखते हैं यहाँ पे हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। बस ज़्यादा गर्म करने की ज़रूरत ही नहीं है, फटाफट से मेरा हो जाएगा। बस सारे बॉल्स मैं इसमें ऐड कर दूंगी। एकदम से इसको हिलाने की ज़रूरत नहीं है, बस इस तरह से रख दीजिए। थोड़ी देर में जब ये ब्राउन होने लगेगी फिर मैं इसको टर्न करूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हो Gulab Jamun फ्राई हो चुके हैं। ये मैं लो फ्लेम पर इसको फ्राई कर रही हूँ। हाई फ्लेम पर फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज़ क्या होगा कि आपके बाहर से तो जल जाएंगे, अंदर से ये थोड़ा सा कच्चे रहेंगे। फिर बस लो फ्लेम पे इसको फ्राई कर लीजिए। आपको अगर डार्क कलर चाहिए तो थोड़ी देर और रख लीजिए। सारे Gulab Jamun निकाल दूंगी और चाशनी में ऐड कर दूंगी। यहाँ हमारी चाशनी पहले से ही रेडी है। बस सारे के सारे Gulab Jamun मैं इसमें डाल दूँगी। बस इसको क्या करना है कि अब हमने इसको कवर करके कम से कम आधा पौना घंटा के लिए छोड़ देना है। यहाँ पे मैं जस्ट हाफ आवर के बाद आपको दिखा रही हूँ। ये देख सकते हो आप, चाशनी काफ़ी एब्जॉर्ब हो चुकी है और साइज़ भी इसका थोड़ा सा बड़ा हो चुका है। अभी मैं आपको कट करके बताऊँगी, इसलिए कहती हूँ कि थोड़ा सा चाशनी आप भी थोड़ा पतले रखें, उससे क्या होगा कि एकदम से एब्जॉर्ब हो जाती है। बस मैं दिखाती हूँ आपको कट करके, एकदम से देख सकते हो आप कितने जूसी बने हैं। अभी मैं इसको और आधा घंटा के लिए ऐसे ही चाशनी में छोड़ने वाली हूँ। आपको भी कम से कम एक घंटे के लिए चाशनी में रखना है। आप देख सकते हो, मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए ये निकाला है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं।